Hi friends, I hope you all are fit and fine. Well, festive season है तो बनाएंगे हम कुछ healthy sweet और आज हम बनाने वाले हैं रागी के Laddu. As you know, ragi has 3 times more calcium than milk, तो बढ़ते हुए बच्चों के लिए it's a good food. Secondly, it's a diabetic friendly food, it prevents diabetes. Thirdly, it's a good source of iron and protein. तो जितना हो सके अपने डाइट में रागी को ज़रूर इंक्लूड कीजिए। So let's make our ragi laddu. So सबसे पहले एक कढ़ाई में हम 1 से 1.5 चम्मच घी ऐड करेंगे। तो मैं यहाँ पे प्योर काउ घी यूज़ कर रही हूँ। जैसे ही घी गर्म होता है हम ऐड करेंगे 2 spoon Gond. Well, Gond has a tremendous health benefit. अगर आपको विटामिन डी डेफिशिएंसी है तो you must include Gond. और even it is good for back pain, joint pains, weakness and even it prevents from cold and cough. So अगर आपको Gond पसंद नहीं है so you can minimize the quantity और you can simply skip it. तो हमारे ये Gond अच्छे से फ्लफी हो गए हैं, फूल गए हैं। तो अब हम इनको मिक्सिंग बाउल में शिफ्ट करेंगे। मैं इसका पाउडर नहीं बनाऊंगी because I want some crunchiness in my laddu. Same कढ़ाई में हम थोड़े से ड्राई फ्रूट रोस्ट कर लेंगे। Dry fruits अच्छे से रोस्ट होने के बाद हम इसको मिक्सिंग बाउल में शिफ्ट कर लेंगे। सेम कढ़ाई में हम 2 spoon desiccated coconut roast करेंगे। You can minimise और maximise the quantity as per your choice. So coconut crush अच्छे से रोस्ट होने के बाद हम इसे मिक्सिंग बाउल में शिफ्ट कर लेंगे। अब सेम कढ़ाई में हम 1 spoon घी ऐड करके 1 bowl ragi flour roast करेंगे। रागी को हमें तब तक रोस्ट करना है जब तक उसका कलर चेंज ना हो और उसका एक अच्छा सा अरोमा आ जाए। सो, अब हमारे इस Ragi flour का कलर आप देख सकते हैं चेंज हो गया है और इसका अब एरोमा भी छूटने लगा है। तो अब हम इसे मिक्सिंग बाउल में शिफ्ट कर लेंगे। अब हम सेम कढ़ाई में गुड़ को मेल्ट करेंगे। तो जितना हमने रागी का साइज़ क्वांटिटी लिया था उसका हाफ पोर्शन, यानी अगर हमने एक कटोरी रागी ली है तो हाफ कटोरी हमें गुड़ लेना है और हम इसे मेल्ट करेंगे। तो यहाँ पे मैं ऑर्गेनिक गुड़ यूज़ कर रही हूँ। सो, यहाँ पर मैं 2 चम्मच पानी ऐड कर रही हूँ और मेक श्योर कि हमें सिर्फ गुड़ को मेल्ट करना है, उसके स्ट्रिंग्स नहीं आने हैं वरना हमारे Laddu है वो कड़क हो जाएंगे। तो जैसे ही गुड़ मेल्ट होएगा हम गैस को स्विच ऑफ कर देंगे। मेल्टेड गुड़ को हम मिक्सिंग बाउल में शिफ्ट कर लेंगे। इमीडिएटली इस पूरे मिक्सचर को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
तो हमारा ये लड्डू का मिक्सचर अच्छे से रेडी हो गया है। तो अब मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़ा सा इलायची पाउडर। पूरे मिक्सचर को एक बार वापस से मिक्स कर लेंगे और बनाएंगे इसके लड्डू। मिक्सचर ठंडा होने से पहले हमें इसके लड्डू बनाने हैं, तो we have to be very quick. और यहाँ पर मैं मीडियम साइज़ के लड्डू बना रही हूँ। आप आपके हिसाब से आपको जो चाहिए छोटे बड़े साइज़ के लड्डू आप बना सकते हो। सो आप देख सकते हैं हमारे ये लड्डू रोल हो रहे हैं and they are looking perfectly fine. तो ऐसे ही हम बाकी के सारे लड्डू बनाएंगे। सो यहाँ पर लड्डू रोल करने के लिए ना ही मैं घी यूज़ कर रही हूँ ना कोई ऑयल, बट फिर भी ये लड्डू इजीली रोल हो रहे हैं and they are looking perfectly fine. So हमारे सभी लड्डू इजीली रोल हो गए हैं and they are looking perfectly delicious. हमने इसमें जितना हो सके उतने हेल्दी इंग्रेडिएंट्स ऐड किए हैं ताकि वो हेल्दी बने, डिलीशियस बने और टेस्टी। तो friends, अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो please do like it, share it and हाँ, subscribe करना ना भूलें। Till then bye bye.